Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे राजनीति शास्त्र के Paper-3 के बारे में, जो कि ba 3rd year के छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। Paper-3 के अंतर्गत आपको क्या पढ़ना होता है तो आप सभी को पता भी होगा, international politics के बारे में आपको जानना होता है, हिंदी में antarrastriye rajniti के बारे में। तो खास करके इसका ये इससे पहले 2023 का एक model paper ऑलरेडी अवेलेबल है, एक mahasangram वीडियो अवेलेबल है और ये दूसरा model paper होगा 2023 की परीक्षाओं के लिए। 2022 का भी model paper अवेलेबल है, 2022 के क्वेश्चन पेपर भी दो तीन विश्वविद्यालयों के हमने दे दिए हैं। तो आप सारी वीडियोस को प्लेलिस्ट में देख पाएंगे। तो आप प्लेलिस्ट हमने बना दी है 2023 की, उसमें आप तमाम सारी वीडियोज़ को देख सकते हैं और अपनी परीक्षा की तैयारी विधिवत तरीके से कर सकते हैं। rajniti vigyan में अगर बात की जाए international politics की, तो बहुत ही अच्छी भूमिका निभाते हुए प्रतीत होता है यह पोर्शन, खास करके international politics का, और बहुत ज़रूरी होता है खास करके, अ, शांति व्यवस्था को बनाए रखने में भी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। तो ba 3rd year में आपको यही पढ़ना पड़ता है Paper-3 के अंतर्गत political science में। बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण इसमें प्रश्न है। अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय टाइप के प्रश्नों पर हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे। बीए तृतीय वर्ष rajniti vigyan, antarrastriye rajniti, antarrastriye rajniti न्यू model paper 2023 का है ये। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में चर्चा करेंगे। Paper-3 international politics, ठीक है। तीन खंडों में आपका पेपर बटा हुआ होता है, खंड आ, बा और सा। खंड आ से अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं, खंड बा से लघुत्तरीय और खंड सा से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जो खंड आ से अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं उनकी संख्या 10 होती है और 10 के दसों प्रश्नों को आपको करना होता है। एक प्रश्न का उत्तर आपको 50 शब्दों में लिखना होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें क्लियर हो रही ना? बिल्कुल। तो और अंक कितने मिलेंगे, मान लेते हैं एक प्रश्न आपने 50 शब्दों में अच्छे तरीके से लिख दिया तो आपको उसके लिए 2 अंक प्रदान किए जाएंगे, ठीक है। यानी 20 नंबर आपको यहीं से मिलने वाले हैं खंड आ से। देखिए, पहला प्रश्न आपसे पूछा गया कि antarrastriye rajniti की परिभाषा दीजिए, या केवल आपको यही लिख करके छोड़ देगा कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, बस केवल इतना, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, और इसके बाद में फुल स्टॉप लगा देगा, तो भी आपको एक प्रकार से यही चीज़ें लिखनी जो मैं आपको बताऊंगा। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में केवल अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की अगर बात की है तो इसकी परिभाषा आपको देनी होती है। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति होती क्या, सबसे पहले इसको जानेंगे। तो इसको लेकर के अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के स्वरूप को, अ, भली प्रकार से समझने के लिए हमको खास करके राजनीति शब्द को जानना होगा, राजनीति जो पॉलिटिक्स शब्द है इसके बारे में जानना होगा। पॉलिटिक्स के बारे में आप लोग जानते हैं, चूँकि राजनीति का स्वरूप चाहे घरेलू हो चाहे अंतर्राष्ट्रीय हो, उसमें प्रत्येक बात इस तथ्य से प्रकट होती है कि लोगों की अपनी अपनी आवश्यकताएं हैं, अपनी अपनी इच्छाएं हैं, और इन्हीं आवश्यकताओं और इच्छाओं को संतुष्ट करने के प्रयासों के फलस्वरूप क्या होता है, लोगों से संपर्क होता है, और इसी संपर्क के कारण से क्या होता है, अंतोगत्वा समूहों और वर्गों का निर्माण होता है। किसी एक समूह के सदस्यों की आवश्यकताओं और इच्छाओं में आमतौर पर बहुत ज़्यादा निकटता हो सकती है। कुछ विभिन्न समूहों की आवश्यकताओं और इच्छाओं की पूर्ति के लिए तमाम प्रकार की गतिविधियों में लीन होते हैं। तो अलग-अलग नीतियाँ लोग अपनाते हैं और भी तमाम सारी चीज़ें होती हैं। और इस प्रकार से रा-, राजनीति का उदय जो है विभिन्न समूहों के अस्तित्व और उसके बीच में जो पाई जाने वाली असहमतियाँ हैं और लोगों द्वारा अपनी आवश्यकताओं और इच्छाओं को खास करके अधिक से अधिक संतुष्ट करने के लिए जो विभिन्न संबंधों का निर्माण के जो प्रयास हैं उनसे होता है। और इसी प्रक्रिया, खास करके इसी क्रिया के शब्दों में प्रतिक्रिया को ध्यान रखते हुए क्विसी राइट महोदय ने राजनीति को ऐसी कला माना है जिसके द्वारा क्या होता है कि बड़े गुटों अथवा समूहों को प्रभावित, छलयोजित या नियंत्रित करके कोई समूह दूसरे समूह के विरोध के बावजूद अपना स्वार्थ सिद्ध करता है। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की अगर बात की जाए तो इसकी परिभाषा दी है हंस मार्गेंथाऊ ने। उन्होंने कहा कि राष्ट्रों के मध्य शक्ति यानी पावर के लिए जब संघर्ष होता है और उसका उपयोग अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहलाता है। यानी क्या होता है, जब राष्ट्रों के बीच में क्या होता है, पावर के लिए, शक्ति के लिए संघर्ष होता है कि भाई हम आगे निकल जाएं, वो सोचता है हम आगे निकल जाएं। तो इसी होड़ को ही एक प्रकार से क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। ठीक है, कोलिक्स ग्रास महोदय कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति जो होती है वास्तव में राष्ट्रों की विदेश नीतियों का अध्ययन होता है। क्या कहा? तो बस आपको यही परिभाषा लिखनी, मैंने शुरुआत में चीज़ों को वैसे आपको बताया ताकि आप थोड़ा सा व्यवहारिक मामलों को समझ पाएँ। विद्वानों ने क्या परिभाषा दी इसको मैं आप, अब आपको बता रहा हूँ। तो कोलिक्स ग्रास महोदय कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति जो होती है वो कैस क्या होती है, राष्ट्रों की जो विदेश नीतियाँ होती हैं उन्हीं का अध्ययन करना होता है अंतर्राष्ट्रीय अंतर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। ठीक है, जबकि बात की जाए स्प्राउट महोदय की तो वो कहते हैं कि स्वतंत्र राजनीतिक समुदायों जैसे कि राज्यों के अपने अपने उद्देश्य होते हैं अथवा हित होते हैं और उन्हीं के आपसी विरोध होते हैं, प्रतिरोध होते हैं, संघर्ष होते हैं, उन्हीं से जो उत्पन्न उनकी क्रिया प्रतिक्रियाएँ होती हैं और जो उनके संबंध होते हैं उन्हीं का अध्ययन करना राजनीति कहलाता है या अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहलाता है। ठीक, तो इस प्रकार से थॉमसन महोदय कहते हैं कि राष्ट्रों के बीच छिड़ी प्रतिस्पर्धा के साथ साथ उनके पारस्परिक जो संबंध होते हैं एक दूसरे के प्रति, उनको सुधारने के लिए या फिर बिगाड़ने वाली जो परिस्थितियां होती हैं और जो संस्थाएं होती हैं उन्हीं के अध्ययन को हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को मिलाकर के यही होती है, ये बात ध्यान रखिएगा। कुल मिलाकर के पैडल कोड और लिंकन की बड़ी ज़बरदस्त परिभाषा है। इन दोनों ने मिलकर के कहा कि भाई अंतर्राष्ट्रीय राजनीति जो होती है ये राज्य सत्ताओं के बदलते संबंधों के संदर्भ में राज्यों की नीतियों की जो अंतरक्रियाएं होती हैं वही होती हैं। ठीक है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है कुल मिलाकर के। समझ में आ गई चीज़ें, आगे बढ़ते तो यही एक आध विद्वानों की परिभाषा आप लिख दीजिएगा, आपका काम हो जाना है। बर्टन महोदय की परिभाषा लिख दीजिएगा। बर्टन महोदय क्या कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के क्षेत्र में सामान्य बातों के अतिरिक्त वे सभी घटनाएं और परिस्थितियां भी सम्मिलित हैं जिनका प्रभाव एक से अधिक राज्यों पर पड़ता है, वही अंतर्राष्ट्रीय संबंध या राजनीति होती है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन आप देखिएगा, शक्ति संतुलन से आप क्या समझते हैं? शक्ति संतुलन किसे कहते हैं भाई, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। शक्ति संतुलन, शक्ति संतुलन की अगर बात की जाए तो शक्ति संतुलन को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का आधारभूत नियम हम मान सकते हैं, क्योंकि बिना शक्ति संतुलन के अंतर्राष्ट्रीय राजनीति एक प्रकार से अच्छे तरीके से नहीं चल पाएगी। मतलब अंतर्राष्ट्रीय राजनीति रूपी दीवार बनाने के लिए हमको कहीं ना कहीं पे शक्ति संतुलन रूपी नींव की आवश्यकता पड़ेगी। तो इसी बात को लेकर के पामर और पार्किंस महोदय ने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का मूल सिद्धांत बताया कि शक्ति संतुलन जो होता है वो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का मूल सिद्धांत है। जबकि राइट महोदय ने इसको एक मौलिक संज्ञा दी, मतलब कि मौलिक कानून बताया है शक्ति संतुलन को कि एक मौलिक कानून है। शक्ति संतुलन की मूल बात यह है मेरे भैया कि विभिन्न राज्यों में शक्ति जो होती है इस प्रकार बटी रहे कि उनमें शक्ति संतुलन बना रहे, ना तो कोई एक पक्ष उसे दबाए और ना दूसरा पक्ष इतना शक्तिशाली हो जाए कि वह पहले पक्ष को दबाने की कोशिश करे, मतलब सभी तालमेल बैठा करके रहें, ठीक है। तो शक्ति संतुलन को विद्वानों ने एक प्रकार से अलग-अलग तरीके से परिभाषित किया है। फेने महोदय कहते हैं कि राष्ट्रों के परिवार के बीच शक्ति जो होता है, शक्ति का ऐसा संतुलन जो किसी राष्ट्र को इतना अधिक शक्तिशाली होने से रोकता है जिससे वह अन्य राज्यों के ऊपर अपनी इच्छा को बलपूर्वक थोप सके। अर्थात कोई देश इतना ज़्यादा एक प्रकार से सबल ना हो जाए, इतना ज़्यादा एक प्रकार से आ, उसके पास शक्ति ना आ जाए जिससे कि वो दूसरे राज्यों को एक प्रकार से कब्जिया ले मारपीट करके, तो मतलब उन्हीं शक्तियों को रोकना है। अर्थात ऐसा कोई देश ना हो जाए जो मतलब कि अब मन मर्जी करने लगे, जैसे कि भावे मने करे जो सोई, ठीक है, समझ रहे हैं ना, हाँ स्वतंत्र ना सिर पे कोई, भावे मने करे जो सोई। अगर इस प्रकार से कोई देश हो जाएगा, जैसे मान लेते हैं अमेरिका पर भी प्रतिबंध है भाई, अगर अमेरिका कुछ करेगा तो संयुक्त राष्ट्र संघ है, या फिर रसिया कुछ करेगा, या जापान करेगा, या इजराइल करेगा, ब्रिटेन करेगा, या फ्रांस करेगा, जापान, कुछ भी कोई देश करे, जो भी शक्ति संतुलन मतलब कि शक्ति संपन्न देश हैं, अगर वो किसी दूसरे देश को दबाने का प्रयास करे। आज देखने जो है रसिया जो है वो बगल वाला देश क्या है उसका जो जिससे युद्ध चल रहा है, तो उसको दबाने का प्रयास कर रहा था, या फिर उससे युद्ध हुआ रहा हो रहा था, छोटा सा ही देश है, लेकिन देखो रूस को एकदम से एकदम से जो है बहुत ज़्यादा एकदम से दिक्कत में ला दिया। तो कहीं ना कहीं पे इससे क्या होता है कि यही चीज़ को रोकना कि भाई कोई देश इतना ज़्यादा सबल ना हो जाए, इतना ज़्यादा बलवान ना हो जाए कि वो दूसरे देशों को एक प्रकार से दबाने लगे, दूसरों देशों के मामलों में हस्तक्षेप करने लगे। तो यही शक्ति संतुलन होता है कि ताकि वो इतना शक्तिशाली ना हो पाए, ठीक है, समझ में आ गई चीज़ें। आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तीसरा नंबर प्रश्न आप देखिएगा। प्रश्न है, शीत युद्ध से आप क्या समझते हैं? शीत युद्ध किसे कहते हैं भैया? शीत युद्ध की बात की जाए तो शीत युद्ध जो है खास करके दो महाशक्तियों के बीच में व्याप्त तनाव की ऐसी स्थिति होती है शीत युद्ध, जिसमें क्या होता है कि प्रत्येक राष्ट्र जो होता है वो अपने को शक्तिशाली और दूसरे को कमज़ोर बनाने की चेष्टा करता रहता है। और यह युद्ध जो होता है हथियारों से नहीं लड़ा जाता है, ये वैचारिक प्रसार प्रसार के लिए लड़ा, लड़ा जाता है और वातावरण युद्ध सा ही प्रतीत होता है। इसका लगता है कि भाई युद्ध ही हो रहा है, लेकिन क्या होता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में यह शब्द खास करके शीत युद्ध के नाम से जाना जाता है। 1946 ईस्वी में आपको पता होगा इस शब्द का प्रयोग बहुत अधिक मात्रा में हुआ है। रूस और खास करके जो अमेरिका है, इन दोनों के बीच में शीत युद्ध चले हैं। आपको बता दूँ कि शीत युद्ध जो है ये सैद्धांतिक संघर्ष कहे जा सकते हैं इनको हम, कि सिद्धांतों को बढ़ाने के चक्कर में कि भाई हमारा सिद्धांत लागू होगा, वो सोचेंगे हमारा। क्योंकि रूस जो है वो साम्यवादी व्यवस्था का देश है, समाजवाद रूस में है और अमेरिका में पूंजीवाद है, तो पूंजीवाद और समाजवाद का की लड़ाई मान सकते हो एक शीत युद्ध। और एक ऐसी लड़ाई जिसमें हथियार नहीं, मतलब कि आमने सामने होकर के चाइना और अमेरिका नहीं लड़ते हैं। अमेरिका जो है, जो अमेरिका को फॉलो करते हैं देश, अमेरिका उनकी मदद करके या फिर उनका सहारा लेकर के या फिर उनसे रूस पर आक्रमण करवाता है या एक प्रकार से, और रूस जो होता है वो अमेरिका मतलब अपने चाहने वालों लोगों से उन पर आक्रमण करवाता है। यानी कि आप समझिए जैसे जो अमेरिका के पक्षधर देश है उन पर रूस आक्रमण कर दे सकता है, मतलब करता था, और जो अमेरिका का एक प्रकार से समर्थक है, मतलब जो रूस का समर्थक है उस पर अमेरिका वाले, यानी एक प्रकार से आमने सामने जो है रूस और अमेरिका नहीं आकर के लड़ते थे, बस एक प्रकार से ऐसी गतिविधियाँ क्रिएट करते थे, ऐसी क्रियाएँ करते थे, प्रतिक्रियाएँ करते थे, जिससे रूस को पता चलता था कि भाई ये हमारे विरोध में किया गया है और अमेरिका को पता चलता था कि हमारे विरोध में किया गया है। ठीक है, ये एक प्रकार से यही था जो है शीत युद्ध। शीत युद्ध को लेकर के बहुत सारी चीज़ें होती रही कि भाई यहाँ पर हमने उनके अड्डा किनारे बना लिया, फिर उनके अड्डा, तो एक प्रकार से चौतरफा घेराव करना, तो यही शीत युद्ध के बारे में चीज़ें हैं, बस बाकी कुछ नहीं है। ठीक है, समझ में आ गई चीज़ें, आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। अगला क्वेश्चन, चौथा नंबर क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से देखने का प्रयास करें। अच्छा, शीत युद्ध के कई सारे कारण थे, चूंकि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में क्या हुआ, अमेरिका और सोवियत संघ और ब्रिटेन एक साथ थे, लेकिन युद्ध जब खत्म हो गया तो सोवियत संघ का अमेरिका और ब्रिटेन से मतभेद शुरू हो गया और युद्धकालीन सहयोग अस्थायी था, किंतु उसके पारस्परिक मतभेद और ऐतिहासिक चीज़ें भी थी। और खास करके आप देखते हैं मतभेद उत्पन्न हुआ 1917 में साम्यवादी व्यवस्था की स्थापना के साथ क्या हो गया कि साम्यवाद रूस ने अपना लिया और यहाँ पर अमेरिका ने पूंजीवाद अपना लिया, वैचारिक मतभेद हो गए और फिर से एक प्रकार से कई प्रकार की चीज़ें हुई। तो पुरातन व्यवस्था की स्थापना का प्रयास किया गया, तुर्की पर सोवियत दबाव हुआ, सोवियत संघ के द्वारा याल्टा और बाल्कन समझौते का अतिक्रमण किया गया, द्वितीय मोर्चा का प्रश्न था।
ईरान में सोवियत सेना का जमाव हो गया, अणु बम का आविष्कार हो गया। इसी समय एक दूसरे के विरुद्ध प्रचार अभियान चलाए जाने लगे, अमेरिका रूस के विरुद्ध, रूस अमेरिका के विरुद्ध। यही सब कारण हुए शीत युद्ध के। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, गुट निरपेक्षता क्या है? गुट निरपेक्षता, गुट माने होता है गुट यानी पार्टी, ठीक है, और निरपेक्षता माने होता है कि किसी का पक्ष ना लेना, ठीक है, निरपेक्ष। तो गुट निरपेक्षता का सीधा सा मतलब है किसी गुट के देश हम नहीं रहेंगे। तो जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ तो एक तरफ समाजवाद और एक तरफ पूंजीवाद, ये हावी रहा, ठीक है। तो इसके बाद में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में आपको पता होगा भारत देश भी आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो भारत देश एक प्रकार से ये भी था कि भारत जो है किसके तरफ जाए, या तो रूस की तरफ जाए या तो अमेरिका के। तो भारत ने सोचा कि भाई भविष्य में रूस से भी हमको मदद मिल सकती है और अमेरिका से भी मिल सकती है, इसीलिए हम किसी के पक्ष में नहीं जाएंगे, हम मिश्रित अर्थव्यवस्था अपनाएंगे, कुछ रूस से अपना लेंगे, कुछ अमेरिका की विचारधारा से। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में आमूलचूल परिवर्तन हुआ। संपूर्ण विश्व जो है तीन भागों में बंट जाता है। पश्चिम के औद्योगिक व विकास देश साम्यवादी देश बन जाते हैं और तीसरी दुनिया के देश, तीसरी दुनिया के देश जो अधिकतर गुट निरपेक्ष देश होते हैं। और ख़ास करके आप देखिएगा इसमें भारत और एशिया के बहुत सारे देश, अफ्रीका के, लैटिन अमेरिका के तमाम सारे जो नए नए अभी उत्पन्न हुए देश थे, नवोदित देश थे, वो शामिल हुए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पे आप देखिएगा जो रूस और अमेरिका में शामिल नहीं थे वो सारे एक प्रकार से गुट निरपेक्ष देश थे, ठीक है। इसमें भारत का भी नाम था। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में गुट निरपेक्षता की नीति को स्पष्ट करते हुए भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री थे उस समय, आपको पता होगा भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, तो वही थे। उन्होंने कहा था कि गुट निरपेक्षता की नीति एक सकारात्मक और एक व्यापक नीति है जिसका उद्भव हमारे स्वाधीनता संग्राम में हुआ है। जब मनुष्य की आज़ादी अथवा शांति जो है खतरे में हो तब हम तटस्थ नहीं रह सकते और हमें रहना भी नहीं चाहिए, क्योंकि तटस्थता जिसके लिए हम संघर्षरत हैं विश्वासघात होकर के रह जाएगी। स्पष्ट है कि गुट निरपेक्षता की नीति सदैव हर परिस्थिति में तटस्थ रहने की नीति है, मतलब तटस्थ रहने की नहीं है बल्कि उचित और न्याय के साथ जुड़ने की नीति रही है। और यह एक स्वतंत्र नीति है गुट निरपेक्षता की, जिस पर किसी गुट विशेष की नीति नहीं थोपी जा सकती है, स्वतंत्र है, ठीक है। गुट निरपेक्षता की नीति जो है वो स्वतंत्र है, स्वतंत्र निर्णय की नीति है जिसमें किसी प्रकार का बाहरी दबाव नहीं होता है। और खास गुट निरपेक्षता का मुख्य रूप से तीन अर्थों में प्रयोग किया जाता रहा है, एक नीति के रूप में, दूसरा एक स्वायोजना के रूप में और तीसरा एक अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के रूप में या उस व्यवस्था के रूप में। श्री एम एस राजन के अनुसार वो कहते हैं कि तीनों चीज़ों के अर्थ को एक ही शब्द गुट निरपेक्षता के अंदर पाया जा सकता है। उन्होंने इन चीज़ों को बताया। तो कहीं ना कहीं पे गुट निरपेक्षता ये है आपका, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। और उस समय गुटनिरपेक्षता की जो प्रासंगिकता थी वो भी एक प्रकार से अपने चरम पर थी। नेहरू थे, नासिर, टीटो, सुकार्नो, इन सभी लोगों ने एक प्रकार से अपना विचार दिया, ठीक है। तो कुल मिलाकर के आंतरिक और बाह्य मामलों में विचार की स्वतंत्रता इनमें पाई जाती थी गुटनिरपेक्ष देशों में, और एक नई विश्व आर्थिक व्यवस्था की मांग की गई, आणविक निशस्त्रीकरण के लिए दबाव डाला गया, दक्षिण दक्षिण सहयोग को प्रोत्साहन मिला। इसी से एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था में अमेरिकी दादागिरी का विरोध किया गया। विकसित और विकासशील जैसे उत्तर दक्षिण संवाद दोनों के बीच सार्थक वार्ता के लिए दबाव डाला गया। अच्छी वित्तीय स्थिति वाले गुटनिरपेक्ष देशों में जैसे कि ओपेक राष्ट्र को इस बात के खास करके इस बात के लिए तैयार करना कि वे अपना आंतरिक धन जो है पश्चिमी देशों में जमा करने के बजाय विकासशील देशों में विश्वास मतलब विश्वासात्मक उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल करें। नव औपनिवेशिक शोषण का विरोध किया गया, ऋणग्रस्तता की स्थिति से तीसरी दुनिया को उभारा गया, सुरक्षा परिषद में विकासशील देशों का अस्थायी प्रतिनिधित्व की मांग करना, तीसरी दुनिया में खास करके जीव और बौद्धिक संपदा की चोरी करना, कई प्रकार की चीज़ें जो है कहीं ना कहीं गुटनिरपेक्षता की प्रासंगिकता को बढ़ा रही थी और बहुत सारे देश इसमें शामिल भी हुए थे। अगला प्रश्न आप देखिएगा, पांचवा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पांचवा प्रश्न है आसियान कंट्रीज। आसियान के बारे में आप क्या जानते हैं, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। आसियान की बात की जाए तो आसियान कंट्री जो है खास करके इसका तात्पर्य होता है जो दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र है उन्हीं के संगठन है आसियान। आसियान का फुल फॉर्म होता है, ए माने होता है भैया क्या, ए माने होता है एसोसिएशन, ठीक है, यस माने होता है साउथ, ईस्ट माने होता मतलब ई माने होता है ईस्ट, ए माने होता है एशियन और एन माने है नेशन, यानी कि association of South East Asian Nations, यानी दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ। और इस संगठन के प्रमुख राज्य जो थे वो खास करके उनमें नाम है थाईलैंड का, ठीक है, नाम है फिलीपाइंस का, इंडोनेशिया का, सिंगापुर, मलेशिया, ये सभी राष्ट्र जो है इसमें शामिल हैं। और इन राष्ट्रों का यह संगठन आपस में व्यापारिक और आर्थिक हितों की सुरक्षा के लिए बनाया गया था। यह बात एक प्रकार से सिद्धांतता बिल्कुल सत्य है, परंतु एशियन असल में उपज है अमेरिकी कूटनीति की। अमेरिका सहयोग करके इस क्षेत्र में अपना वर्चस्व बनाए रखना चाहता है और इस क्षेत्र में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से आप देखिएगा महत्वपूर्ण राजनीतिक परिवर्तन हुआ। युद्ध के पश्चात इस क्षेत्र के राज्यों में साम्यवादी विचारधारा पनपी। इससे क्या हुआ कि अमेरिका को यह लगा कि साम्यवादी प्रभाव का विस्तार परोक्ष रूप से रूस की ताकत को बढ़ावा मिलना ही है, क्योंकि रूस साम्यवादी विचारधारा का प्रेरक देश है और उसी को लोग अपना रहे थे, जबकि अमेरिका एक प्रकार से एशियन कंट्रीज़ की एक प्रकार से जो है पक्षधर था, वो बढ़ा बढ़ावा दे रहा था। दूसरी बात यह थी कि भाई जापान युद्ध के संकट से धीरे धीरे उभर रहा था और इन क्षेत्र की वह एक प्रमुख शक्ति आर्थिक रूप से बन गया। क्योंकि अमेरिका दूर है इन देशों से, चाहे बात की फिलीपाइंस से या इंडोनेशिया से या सिंगापुर से, थाईलैंड से, जबकि जापान पास पड़ता है, तो कहीं ना कहीं पे जब अमेरिका को दोहरा संकट झेलना था, पहला रूस की राजनीतिक शक्ति का और दूसरा जापान की आर्थिक शक्ति का, तो इसका परिणाम ये होता है कि इस क्षेत्र के छोटे-छोटे राज्य अपने विकास के लिए प्रश्नवाचक भविष्य की ओर झांकने लगे। और वियतनाम जो है दो भागों में बढ़ जाता है, कोरिया भी दो भागों में बढ़ जाता है, अस्थिरता व्याप्त हो जाती है। और एक और रूसी समर्थक राष्ट्र जिनमें वियतनाम का एक भाग, कोरिया का एक भाग, लाओस और कंबोडिया रहे, से सरकारें अमेरिकी गुट में सम्मिलित रही। तो ये एक प्रकार से कहीं ना कहीं पे यही सब था एशियन कंट्रीज़ में। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न छठा नंबर क्वेश्चन है आपका, किसी राज्य को शक्तिशाली बनाने में किन किन तत्वों का योगदान होता है। बढ़िया प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से, बताने का प्रयास करेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। किसी भी राष्ट्र को खास करके अगर आपको क्या बनाना, शक्तिशाली बनाना है, तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला हमको क्या ध्यान रखना चाहिए भाई, हमको ध्यान रखना चाहिए भौगोलिक स्थिति। तो किसी राज्य को शक्तिशाली बनाने में किन किन तत्वों का योगदान होता है, प्रश्न ये है, किन किन तत्वों का योगदान होता है। तो पहले जो तत्व है आपका भौगोलिक स्थिति कैसी है उस देश की, ये इंपॉर्टेंट करती है। दूसरी बात, उस राज्य का आकार कितना, राज्य छोटा है या बड़ा है, ये भी उसकी शक्तिशाली होने पर निर्भर करता है। तीसरी बात, प्राकृतिक संसाधन वहाँ पर कितने हैं। चौथी बात, जनसंख्या कितनी है वहाँ उस देश की। पांचवी बात, औद्योगिक क्षमता के मामले में देश किस पोजीशन पर है और तकनीकी मामलों में एक प्रकार से कैसा देश है। ये सभी कहीं ना कहीं पे एक फैक्टर का भूमिका निभाते हैं एक राज्य के शक्तिशाली बनाने में। इसके अलावा जो है सैनिक तत्परता कितनी है और विचारधारा उस देश की कैसी है। इसके अलावा राज्य का नेतृत्व कौन कर रहा है, ये भी फैक्टर है एक प्रकार से, और कूटनीतिक क्षमता उस देश की कितनी है। तो ये कई प्रकार की चीज़ें जो है खास करके एक राज्य को शक्तिशाली बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। तो इन तत्वों को विशेष तरीके से ध्यान देना चाहिए किसी भी राज्य को, तभी उनका देश आगे बढ़ पाएगा। और ख़ास करके भौगोलिक स्थिति, राज्य का आकार, प्राकृतिक संसाधन, ये सब तो अपने बस में है नहीं, ठीक है। तो इसीलिए खास करके ये इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है किसी राज्य को शक्तिशाली बनाने के लिए। सातवां क्वेश्चन आप देखिएगा, परमाणु संपन्न देश कौन कौन से हैं। तो परमाणु संपन्न देश की बात की तो आपको पता होगा विश्व के लगभग पांच परमाणु संपन्न देश हैं। कौन कौन से? पहला तो वही है भाई अमेरिका, आप सभी को पता होगा कौन है, अमेरिका। दूसरा कौन है आपका, ब्रिटेन, ठीक है। तीसरा कौन है, सोवियत संघ अर्थात रसिया यानी रूस। चौथा है चाइना और पांचवा है फ्रांस। ये पांच देश हैं जो परमाणु संपन्न थे, मतलब पहले थे, ठीक है। और इनको पी फाइव के नाम से जाना था। किसको? पी फाइव के नाम से इसको जाना जाता था। किसको? परमाणु संपन्न देशों को। कौन कौन से? अमेरिका, ब्रिटेन और सोवियत संघ और चाइना और फ्रांस, ठीक है। इसके अतिरिक्त क्या हुआ कि अब भारत और पाकिस्तान, इसके अलावा उत्तर कोरिया के पास भी परमाणु बम आ चुका है। तो अब अणु बम जो है लगभग आठ देशों के पास हो चुका है, ठीक है। तो जब पांच परमाणु संपन्न देशों ने दूसरे के द्वारा परमाणु परीक्षण पर प्रतिबंध लगाया हुआ था कि भाई पी फाइव देशों के पास है परमाणु, अब और कोई देश परमाणु बम नहीं बना सकता है। तो ये क्या बात हुई कि अपना करो तो एक प्रकार से बहुत अच्छी बात है और हम करें को दूसरी बात है। तो भारत ने बनाया पाकिस्तान ने बनाया, उत्तर कोरिया को कोई बोले बोले तो कोई बोल नहीं सकता उसको, डेंजर देश है एकदम से। तो कहीं ना कहीं पे लेकिन क्या हुआ, उत्तर कोरिया द्वारा समय समय पर तीन बार परमाणु परीक्षण किया गया। इधर अमेरिका और ये सब रोके कि भाई नहीं करना ये वो दुनिया भर का, और परीक्षण जो है एकदम से परसैझे करता था वो, कि सभी लोग जान जाते थे कि भाई परीक्षण परीक्षण हुआ, कुछ नहीं उसका हुआ। तो तीन बार परीक्षण उसने किया। तो अब आठ देश आपके हो सकते हैं, कौन कौन से भाई? अमेरिका, ब्रिटेन और रूस, चाइना, फ्रांस और इसके अलावा अपना भारत और बगल वाला पड़ोसी देश यानी पाकिस्तान, और फिर उसके बाद में उत्तर कोरिया, ठीक है। तो ये परमाणु संपन्न देश हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आठवां नंबर प्रश्न है, आज के समय में निशस्त्रीकरण क्यों आवश्यक हो गया है, बताइए। फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। तो आज के समय में निशस्त्रीकरण इसलिए आवश्यक हो गया है क्योंकि इसके पीछे कई सारी चीज़ें जो है, कई सारे तथ्य छिपे हुए हैं। पहली बात तो ये कि शांति की स्थापना के लिए निशस्त्रीकरण बहुत ज़रूरी है। अगर शस्त्रों की संख्या बढ़ती जाएगी तो लोग आपस में एक प्रकार से शस्त्र बनाने बनाया क्यों जाता है, झगड़ा लड़ाई के लिए तो बनता है। अगर शस्त्र बनता रहेगा तो एक प्रकार से क्या होगा भाई, शांति नहीं बन पाएगी। और इसीलिए निशस्त्रीकरण जो है, निशस्त्रीकरण का मतलब होता है शस्त्र ना बनाना, शस्त्र बनाने पर रोक लगाना या उचित मात्रा में शस्त्र रखना। तो शांति की स्थापना के लिए आवश्यक है निशस्त्रीकरण। दूसरी बात, पुनर्निर्माण और आर्थिक कल्याण के लिए जरूरी है निशस्त्रीकरण को रोकना, मतलब निशस्त्रीकरण को बढ़ावा देना, क्योंकि ताकि शस्त्र ना बन पाए। निशस्त्रीकरण मतलब होता है शस्त्रों के बनाने से या शस्त्रों को बढ़ने से रोकना। तीसरी बात है, समस्याओं के लिए शांतिपूर्ण समाधान के लिए निशस्त्रीकरण आवश्यक है आज। और चौथी बात यह है कि नैतिक वातावरण के निर्माण के लिए भी निशस्त्रीकरण आवश्यक हो गया आज के डेट में। पांचवी बात यह है कि भाई आणविक संकट से बचने के लिए भी निशस्त्रीकरण परम आवश्यक हो गया। छठी बात यह है कि साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद से लड़ने के लिए निशस्त्रीकरण आज बहुत ज़्यादा आवश्यक हो गया है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो किसके किसके लिए? शांति की स्थापना के लिए, पुनर्निर्माण और आर्थिक कल्याण के लिए, समस्याओं के शांतिपूर्ण समाधान के लिए, नैतिक वातावरण के निर्माण के लिए, आणविक संकट से बचने के लिए और साम्राज्यवाद तथा उपनिवेशवाद के मतलब उससे लड़ने के लिए, उससे बचने के लिए। तो कहीं ना कहीं पे ये एक प्रकार से कई सारे आवश्यक चीज़ें हैं, तथ्य हैं, जिनके माध्यम से हम ये बता सकते हैं कि आज के समय में निशस्त्रीकरण बहुत ज़्यादा आवश्यक है। नौवां प्रश्न आप देखिएगा, अंतर अंतरराष्ट्रीय विधि की परिभाषा दीजिए। अंतर्राष्ट्रीय विधि किसे कहते हैं भाई, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय विधि की बात की जाए तो ओपेनहीम महोदय ने अंतर्राष्ट्रीय विधि की परिभाषा बताई है। विधि माने होता है कानून, इंटरनेशनल मतलब अंतर्राष्ट्रीय का मतलब होता है इंटरनेशनल, यानी विश्व स्तर की जो विधि कानून है वो। तो राष्ट्रों की विधि अथवा अंतर्राष्ट्रीय विधि जो होती है उस आदिजन्य तथा परंपरागत नियमों के समूह के नाम को कहा जाता है, जिन्हें सभ्य राज्य जो होते हैं अपने पारस्परिक व्यवहारों में बंधनकारी मानते हैं, ऐसा बताया ओपेनहीम ने। जबकि जे एल ब्राइली महोदय ने कहा कि राष्ट्रों की विधि अथवा अंतर्राष्ट्रीय विधि उन नियमों तथा कार्य रूप में आने वाले सिद्धांतों का समूह है जो सभ्य राष्ट्रों के पारस्परिक संबंधों पर बंधनकारी होते हैं। ठीक है, तो ये है अंतर्राष्ट्रीय विधि। अंतर्राष्ट्रीय विधि कई सारे स्रोत होते हैं उसके, ठीक है, और अंतर्राष्ट्रीय कानून की बात की है तो बाध्यकारी नहीं होते हैं। यह राज्यों की इच्छा पर निर्भर करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून को स्वीकार करेंगे कि नहीं करेंगे। बाध्यकारी ना होते हुए भी अंतर्राष्ट्रीय कानून एक प्रकार से आवश्यक होता है, क्योंकि अराजकता से बचा जा सकता है अंतर्राष्ट्रीय कानून को अपना करके, विश्व शांति बनी रह सकती है, संघर्ष को सीमित किया जा सकता है और इसके अलावा आवश्यकताओं को पूरा किया जा सकता है, आणविक और नरसंहार से सुरक्षा हो सकती है, युद्ध का न्यायपूर्ण संचालन हो सकता है, कई प्रकार की चीज़ें हो सकती हैं। तो ये है अंतर्राष्ट्रीय कानून, अंतर्राष्ट्रीय विधि। अगला प्रश्न दसवां नंबर, तनाव शिथिलता की प्रमुख घटनाएँ बताइए। तनाव शिथिलता क्या होती है? तनाव शिथिलता का मतलब ये है कि एक प्रकार से संधियाँ जो हुई हैं, तनाव में शिथिलता आई है, कमी आई है। जैसे एक देश दूसरे देश से लड़ रहे थे और लड़ने के साथ साथ क्या हुआ कि उनकी लड़ाई को ख़त्म करके किसी संधि के माध्यम से हम उनकी लड़ाई ही ख़त्म करवा दें, तो वो होता है तनाव शिथिलता। यानी दो देशों के बीच में तनाव था, अब तनाव क्या पड़ गया, शिथिल पड़ गया। शिथिल माने संधि हो गई, आप दोनों एक दूसरे से बातचीत करते हैं, आदान प्रदान करते हैं, आयात निर्यात करने लगी, तो इसको बोलते हैं तनाव शिथिलता। तो कई सारी घटनाएँ तनाव शिथिलता की, जैसे कि परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि हुई है उन्नीस में, ये कहीं ना कहीं पे एक प्रकार से ये भी परमाणु प्रतिबंध जो संधि है, ठीक है, ये तनाव शिथिलता की पहली घटना। दूसरी घटना उन्नीस में ही आप देखिएगा हाटलाइन समझौता हुआ, ये तनाव शिथिलता की दूसरी घटना है। उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में आप देखिएगा परमाणु अस्त्र प्रसार निषेध संधि पारित हुई, यह भी इसकी एक घटना है। तीसरी जो घटना है वो मास्को, चौथी घटना है मास्को बोन समझौता हुआ 1970 में, यानी 1970 में, ठीक है, ये भी एक प्रकार से ऐसा ही है। और इकहत्तर में आप देखिएगा बर्लिन समझौता होता है, उन्नीस सौ बहत्तर में दो जर्मन राज्यों के बीच में समझौता होता है। इसके अलावा मास्को शिखर वार्ता भी उन्नीस सौ बहत्तर में ही होती है। उन्नीस सौ बहत्तर में कोरिया समझौता भी होता है। उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में ही सामरिक शस्त्र परिसीमन समझौता होता है। ये सारे के सारे जो एक प्रकार से घटनाएं हैं, ये सारी घटनाएँ तनाव शिथिलता की ही प्रमुख घटनाएँ हैं। इसके अलावा और यूरोपीय सुरक्षा सम्मेलन हुआ, व्लादिवोस्तोक शिखर सम्मेलन हुआ, अपोलो सोयुज का अंतरिक्ष में मिलन हुआ। तो कई प्रकार के ये घटनाएँ हैं जो कि तनाव शिथिलता की प्रमुख घटनाएँ हैं जो आप लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। एक बार फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप आसानी से पढ़ते रहें। खंड बा की अगर बात की जाए तो खंड बा से जो है आपको सभी प्रश्न करने होते हैं। 200 शब्दों में एक प्रश्न का उत्तर देना है। आपको पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं और प्रत्येक प्रश्न में आपको अथवा करके प्रश्न, जैसे यहाँ पर पहला प्रश्न है तो यहाँ पर देखिए भारत और बांग्लादेश के बीच विवादग्रस्त विषय कौन-कौन से हैं। तो एक तो पहली बात ये हो गई। आर करके आपको दूसरा प्रश्न ये दिया गया है कि विकासशील देशों के संगठन जी सेवेंटी सेवन पर संक्षिप्त निबंध लिखिए। तो आप चाहो तो विकासशील देशों के संगठन जो जी सेवन है, जी सेवेंटी सेवन है, इस पर आप संक्षिप्त निबंध लिख दियो और चाहो आप तो भारत और बांग्लादेश के बीच जो विवादग्रस्त विषय हैं उनका लिख दो। दोनों में से केवल एक ही ठो लिखे है, यानी दोनों में से केवल एक ही लिखना है, सभी को नहीं लिखना है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो आइए हम चर्चा करने का प्रयास करते हैं और 10 नंबर का एक प्रश्न है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो एक ही करना है दोनों में से, ठीक है। 200 शब्दों में एक प्रश्न का उत्तर देना है। पहला प्रश्न आपका है, भारत और बांग्लादेश के बीच में विवादग्रस्त जो विषय हैं वो कौन-कौन से हैं, ये बताने का प्रयास करेंगे। तो भारत और बांग्लादेश की अगर बात की जाए तो कई सारे विवादग्रस्त विषय रहे हैं। भारत और बांग्लादेश के बीच बांग्लादेश के अस्तित्व में आने के बाद से बराबर अच्छे संबंध रहे हैं, क्योंकि बांग्लादेश के एक राष्ट्र के रूप में अस्तित्व में आने के पीछे कहीं ना कहीं पे भारत की बहुत बड़ी भूमिका है। आपको पता होगा इंदिरा गांधी ने ही आज़ाद करवाया था, ठीक है, इसको, जो पूर्वी पाकिस्तान पहले था ये, ठीक है, और पश्चिमी पाकिस्तान उधर था जो आज का पाकिस्तान है, लेकिन इसको एक प्रकार से बांग्लादेश बनाने में बड़ी भूमिका निभाई उन्होंने। आपको मैं बता दूँ कि आ, दोनों के बीच आर्थिक और सांस्कृतिक, सामाजिक, वैज्ञानिक क्षेत्र में काफ़ी प्रगाढ़ संबंध रहे हैं, लेकिन यह भी सत्य है कि कुछ मामलों पर विवाद भी उत्पन्न हुए हैं, खास करके दोनों राष्ट्रों के बीच में, भारत और बांग्लादेश के बीच में संबंधों में खटास भी आप देखेंगे लगातार बनी रही कुछ क्षणों के लिए। और ऐसे विवादग्रस्त विषय बहुत सारे हैं, जैसे कि पहला विवाद तो आपका सीमा पर जो झगड़े होते रहते हैं वो है। दूसरा फरक्का बैराज पर विवाद हुआ है, जो बैराज है नदी का जो बांध होता है फरक्का नदी पर, तो उस पर विवाद हुआ था। तीसरी बात, तीसरा विवाद जो हुआ है वो मूर द्वीप पर विवाद हुआ भारत और बांग्लादेश को लेकर के। चौथा विवाद जो है वो खास करके ये बांग्लादेश से जो अल्पसंख्यक हैं और लोगों का जो बड़ी संख्या में भारत में आना लगातार रहा है, रोहिंग्या वगैरह, तो एक प्रकार से ये सब जो भारत में आ रहे हैं वहाँ से, तो बांग्लादेश से जो अल्पसंख्यक हैं वो भारत में लगातार बड़ी संख्या में भारत में आ रहे हैं, ये भी एक संकट, ये भी एक विवादग्रस्त विषय रहा है। पांचवा विषय ये रहा है कि खास करके जो आर्थिक क्षेत्र पर विवाद रहा लगातार और सीमा पर झगड़े की घटना गारो पर्वत क्षेत्र में होती रहती आए दिनों, इसको काफ़ी पहले ही सीमा निर्धारण करके हल कर लिया गया। तीन बीघा ज़मीन खास करके भारत के अधिकार क्षेत्र में थी, लेकिन बांग्लादेश के हिस्सों में क्या हुआ कि उसके बीच में पड़ती थी। बांग्लादेश बराबर इस ज़मीन को भारत से माँगता रहा और अंतोगत्वा क्या हुआ, उन्नीस सौ बानबे की बात है, उसमें भारत सरकार ने इस ज़मीन को बांग्लादेश को लीज पर देने का निर्णय कर, कर लिया और इस समस्या को जड़ से ही ख़त्म कर दिया। तो कहीं ना कहीं पे कुछ समस्याएँ आई हैं, विवादग्रस्त कुछ विषय हैं, लेकिन फिर भी उसका निपटारा होता रहा है। मधुरम संबंध थे बांग्लादेश से, ठीक है, उसमें कोई दो राय नहीं, चूँकि बांग्लादेश कहीं ना कहीं पे भारत का ही एक अंश मान सकते हैं उसको, और भारत का अंश पाकिस्तान ही बच्चा है, पाकिस्तान और भारत का ही, मतलब पाकिस्तान और जो है बांग्लादेश ये भारत से ही निकले हुए हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो विवादग्रस्त यही सारे मुद्दे हैं, कुछ मुद्दे, बाकी सारी चीज़ें ठीक है, तो इतना आप लिख दीजिएगा। अगला प्रश्न है आपका, विकासशील देशों के संगठन जी सेवेंटी सेवन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। बढ़िया प्रश्न है आपकी परीक्षा के दृष्टि से। तो जी सेवेंटी सेवन की बात की जाए तो यह एक अनौपचारिक समूह है। कैसा समूह है भैया? अनौपचारिक समूह है, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या है? नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की प्रति स्थापना करना। बोडुंग 1955 में क्या हुआ, पहली बार इस दिशा में प्रयास किया गया तथा तृतीय विश्व के देशों की एक आम अर्थव्यवस्था की दिशा पर बल दिया गया। और गुटनिरपेक्षता आंदोलन के पहले शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में जो बेलग्रेड में हुआ था, उसमें 25 तृतीय विश्व के राष्ट्रों ने क्या किया, अपनी आर्थिक मांगे रखी। जैसे जैसे गुटनिरपेक्ष आंदोलन को नए देश सम्मिलित होते गए, नए देश इसमें गुटनिरपेक्ष में, उन्होंने अर्थव्यवस्था को कुछ इस प्रकार बदलने का प्रयास किया कि संपूर्ण विश्व अर्थव्यवस्था की परिवर्तनशील प्रतीति होने लगी। और ख़ास करके आप देखिएगा जी सेवेंटी सेवन का प्रादुर्भाव सन उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में द्वितीय विश्व के राष्ट्रों के साथ उदय हुआ और इन राष्ट्रों ने खास करके संयुक्त राष्ट्र महासभा में जो है अंकटाड यानी ट्रेड यूनियन सम्मेलन पर उल्लेखनीय विजय हासिल करी, जबकि मुख्य औद्योगिक देश ऐसा नहीं चाहते थे। जब जो है अंकटाड यानी U N C T A D संयुक्त राष्ट्र महासभा का एक प्रधान अंग हो गया, तो क्या हुआ कि जी सेवेंटी सेवन ने भी अपनी पूर्ण महत्ता प्राप्त कर ली। और सन उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर के उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी के बीच में आप देखिएगा जी सेवेंटी सेवन की छः प्रमुख विशाल बैठकें होती हैं, जिसमें व्यापार विकास में विभिन्न प्रस्तावों से संबंधित तृतीय विश्व के जो देश हैं, जो गुट निरपेक्षता संबंधित देश हैं, उन देशों में अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के नए आयामों पर गहनता से विचार किया गया और उन देशों पर विशेष जोर जोर भी दिया गया, खास करके अन्य देशों के द्वारा, जिससे विश्व व्यवस्था की दृष्टि से आमूलचूल परिवर्तन हुआ और इसकी आवश्यकता भी एक प्रकार से उनको लगी कहीं ना कहीं पे। तो जी सेवेंटी सेवन ये विकासशील देशों का एक संगठन है, जी सेवेंटी सेवन। ओके, गुट निरपेक्ष के जितने भी देश हैं सब लगभग जी सेवेंटी सेवन के देश हैं। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, दूसरा प्रश्न है संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख उद्देश्य संक्षेप में बताइए। बढ़िया प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख उद्देश्य जो हैं उसको आपको संक्षेप में बताना है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो अगर बात की संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्यों की, तो चार्टर के अनुसार संयुक्त राष्ट्र संघ के चार प्रमुख उद्देश्य हैं। उसी चार प्रमुख उद्देश्यों को लिख देंगे तो अपना काम हो जाना है। तो देखिए, पहला उद्देश्य जो बताया चार्टर महोदय ने, वो यह बताया कि सामूहिक व्यवस्था के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय शक्ति एवं सुरक्षा कायम रखना और आक्रामक प्रवृत्तियों को नियंत्रण में रखना, ये पहला उद्देश्य रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ का।
दूसरा उद्देश्य ये रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ का कि अंतर्राष्ट्रीय विवादों का शांतिपूर्ण समाधान करना। और तीसरा जो है ये रहा संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य कि राष्ट्रों के आत्मनिर्णय और उपनिवेशवाद विघटन की प्रक्रिया को गति दिया जाए। चौथी बात यह है कि सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और मानवीय क्षेत्रों में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को प्रोत्साहन एवं पुष्टि दी प्रदान किया जाए। तो कहीं ना कहीं पे संयुक्त राष्ट्र संघ का जो उद्देश्य रहा है वो विश्व शांति को ध्यान में रख करके उद्देश्य उनका रहा है, ठीक है। और आ, संघ ने इन उद्देश्यों से जुड़े हुए दो और लक्ष्य भी निर्धारित किए हैं। पहली बात तो ये कि निशस्त्रीकरण और नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की स्थापना की जाए। दूसरी बात ये कि राजनीतिक क्षेत्र की स्वतंत्र और पृथक स्वायत्तता एक प्रकार से दी जाए। तो कहीं ना कहीं पे संयुक्त राष्ट्र संघ के कई सारे उद्देश्य हैं जो कि आपको जानने चाहिए और परीक्षा में प्रश्न भी यहाँ से आते हैं, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ को लेकर के। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, अथवा करके आपको प्रश्न दिया गया है, बढ़िया प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से आपके। प्रश्न है, निशस्त्रीकरण के कितने प्रकार होते हैं, संक्षेप में बताइए। बढ़िया प्रश्न है, निशस्त्रीकरण के बारे में आपसे पूछा गया है, निशस्त्रीकरण के कितने प्रकार हैं। निशस्त्रीकरण की बात की जाए तो सामान्य रूप से खास करके अपने एक ही रूप में है ये निशस्त्रीकरण, और वह शस्त्रों का परित्याग करना है। परंतु जैसे जैसे शस्त्रीकरण के द्वारा नवीन अस्त्र शस्त्र आए हैं और राजनीतिक परिवर्तन बहुत सारे हुए हैं, इसी कारण से क्या हुआ है कि इस निशस्त्रीकरण के भी कई रूप हो गए हैं। पहले एक ही रूप था, कुल मिलाकर के निशस्त्रीकरण का सीधा सा मतलब होता है शस्त्रों का त्याग करना, शस्त्रों का परित्याग करना, ठीक है। लेकिन फिर भी बदलते परिवेश के साथ साथ इसके कई रूपों का उदय हुआ है आए दिनों। तो उन्हीं रूपों के बारे में आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि निशस्त्रीकरण के कितने प्रकार होते हैं, संक्षेप में बताएं। तो पहला प्रकार आप लिखिएगा, पहला प्रकार है सामान्य तथा पूर्व निशस्त्रीकरण, यानी कि इस प्रकार के जो निशस्त्रीकरण होते हैं इनका तात्पर्य है कि इसमें विश्व के सभी राज्य भाग लें तथा सभी प्रकार के अस्त्र शस्त्र को नष्ट कर दिया जाए, या तो त्याग दिया जाए या उन पर रोक लगा दी जाए। तो ये हो गया सामान्य या पूर्ण निशस्त्रीकरण, ठीक है, एकदम से ख़त्म ही कर दिया जाए। दूसरा जो प्रकार है निशस्त्रीकरण का वो है परंपरागत निशस्त्रीकरण। परंपरागत निशस्त्रीकरण क्या होता है? इस तरह के निशस्त्रीकरण का मतलब होता है कि परंपरागत जो पुराने अस्त्र शस्त्र हैं उन पर नियंत्रण किया जाए, उन्हें नष्ट कर दिया जाए, जैसे कि सुरक्षा सेनाओं में कटौती कर दिया जाए, उनके परंपरागत अर्थशास्त्र जो है उन पर रोक लगा दी जाए। तो इस प्रकार से हम परंपरागत निशस्त्रीकरण कर सकते हैं। तीसरा जो प्रकार है निशस्त्रीकरण का वो है आणविक निशस्त्रीकरण। आणविक निशस्त्रीकरण का क्या मतलब होता है कि पहले तो परंपरागत अस्त्र शस्त्र के निशस्त्रीकरण की बात चलती थी, परंतु अब क्या है कि भाई लोग परमाणु बम बनाने लगे हैं, तो आणविक अस्त्र शस्त्रों के विकास के कारण से उन पर रोक लगाने की बात सामने आ रही है। और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद आप देखिएगा आणविक निशस्त्रीकरण की मान्यता जोर पकड़ने लगी है और निश्चित तौर पर ये जो है बहुत ज़रूरी है आणविक निशस्त्रीकरण। चौथी बात ये है <coughs> मात्रात्मक प्रतिबंध, तो ये भी निशस्त्रीकरण का एक प्रकार है, मात्रात्मक प्रतिबंधीकरण मतलब मात्रात्मक निशस्त्रीकरण या प्रतिबंध। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि निशस्त्रीकरण में जब हम किसी प्रकार के शस्त्रों का या सेनाओं की कटौती करते हैं या उनकी संख्या पर प्रतिबंध लगाते हैं तो यह मात्रात्मक प्रतिबंध कहलाया जाता है कि भाई तुम 1000 सेना रखते थे, अब तुमको 500 सेना ही रखनी है। मतलब इस प्रकार की कटौती जो होती है उन निशस्त्रीकरण में वो होती है आपकी मात्रात्मक प्रतिबंध टाइप की। और पांचवा जो एक प्रकार से प्रकार है निशस्त्रीकरण का वो होता है गुणात्मक निशस्त्रीकरण। गुणात्मक निशस्त्रीकरण का मतलब होता है कि जो है हम शस्त्रार्थों की मारक क्षमता या विध्वंसात्मक क्षमता में कमी लाने की बात करते हैं। जैसे कि मारक क्षमता है कि भाई ये पाँच किलोमीटर तक जाएगी या पच्चीस किलोमीटर या ढाई सौ किलोमीटर तक वार करने वाली मिसाइल है, तो ऐसी मिसाइलों का निर्माण ही ना किया जाए, इससे कि भाई अपने देश तक ही सीमित रखी जाए। या तो इस प्रकार से होगा तो लोग जो है दूसरे देश पर आक्रमण नहीं कर पाएंगे या आक्रमण करने से डरेंगे कि भाई अभी हम अगर मिसाइल छोड़ भी देंगे तो हमारे देश में ही आएगा। तो लोगों को दिखाने के लिए रहे कि भाई मिसाइल है लेकिन वो ज़्यादा मारक क्षमता वाली ना हो। तो कहीं ना कहीं पे ये तमाम प्रकार के प्रकार हैं निशस्त्रीकरण के। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, देखिएगा। तीसरा प्रश्न, दक्षिण पूर्वी एशियाई संधि संगठन के बारे में आप क्या जानते हैं? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। दक्षिण पूर्वी एशियाई संगठन को अंग्रेजी में बोलते हैं South East Asia Treaty Organisation, ठीक है, जिसको बोलते हैं एस ई ए टी ओ, ठीक है, सीटो जिसको आप बोलते हैं, ठीक है। तो दक्षिण पूर्वी एशियाई संधि संगठन की अगर बात की जाए तो इस संगठन के निर्माण का प्रमुख कारण क्या था कि साम्यवादी प्रसार पर रोक लगाया जाए। चीन के बढ़ते साम्यवादी प्रभाव के कारण से क्या हुआ कि जो विंस्टन चर्चिल थे उन्होंने अमेरिका के समकक्ष प्रस्ताव रखा, और चर्चिल जो है अमेरिका जो है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री, तो उन्होंने अमेरिका के समक्ष प्रस्ताव रखा कि नाटो की तरह हम सीटों की भी आवश्यकता हमको है। और प्रारंभ में अमेरिका इस संगठन की स्थापना करने के पक्ष में नहीं था, क्योंकि अमेरिका यह समझता था कि ब्रिटेन तथा फ्रांस इस प्रकार के संगठन के द्वारा मात्र अपने साम्राज्य की रक्षा करना चाहते हैं। परंतु कोरिया युद्ध के समय उत्पन्न हुई परिस्थितियों के कारण से क्या हुआ कि अमेरिका की इस प्रकार के समझौते की आवश्यकता भी प्रतीत हुई, और इसका परिणाम यह हुआ कि अमेरिका के तत्कालीन दूरदर्शी जो विदेश मंत्री थे उस समय, उस उनका नाम था जॉन फास्टर डलेस, उन्होंने क्या किया, लंदन जाकर के ब्रिटेन के सामने नाटो जैसी एक संस्था की सामूहिक सुरक्षा के लिए स्थापना करने की बात कही और उसकी उसकी जो योजना थी वो पहले ही बता दी गई थी, उसको स्वीकार कर लिया और एक एक योजना प्रस्तुत करी। आठ सितंबर उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को मनीला शहर में Australia, France, New Zealand, Britain, Philippines, Pakistan, Thailand और संयुक्त राज्य अमेरिका ने आपस में एक सुरक्षा संधि करी और यही संधि आधार बनी दक्षिण पूर्वी एशिया संधि संगठन करी की, ठीक है।
जो इन लोगों ने सुरक्षा संधि करी थी, न्यूजीलैंड, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, इन सभी ने, फिलीपाइंस, पाकिस्तान, थाईलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका ने आठ आठ सितंबर उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को मनीला शहर में, ठीक है। तो वो क्या हुआ, वही आधार बनी किसकी, दक्षिणी पूर्वी एशिया संधि संगठन की यानी सीटों की। सभी हस्ताक्षरकर्ता राज्यों ने स्वतंत्रता, समानता, शांति, जनतंत्र और कानूनी व्यवस्था के में खास करके महत्वपूर्ण विश्वास प्रकट किया तथा संयुक्त राष्ट्र के चार्टर सिद्धांतों में अपनी आस्था को दोहराया। और इन राष्ट्रों ने यह भी तय करा कि इनके मध्य होने वाले जो कोई भी विवाद होंगे तो शांतिपूर्ण तरीके से हम उनको निपटाने का प्रयास करेंगे। और तय किया गया कि खास करके क्या होगा, इस संधि की आत्मा यही थी कि भाई विवाद को हम शांतिपूर्ण तरीके से निपटाएंगे। और इसकी चौथी धारा जिसमें यह वादा किया गया था कि संधि करने वाले जो देश होंगे उनमें से यदि किसी पर आक्रमण किया गया अथवा शांति भंग होने की संभावनाओं की स्थिति में या खतरा सबके लिए समान रूप से माना जाएगा और ये राष्ट्र अपनी सुरक्षार्थ वैधानिक कार्रवाइयाँ करेंगे, स्थिति की सूचना देकर के संयुक्त राष्ट्र को अवगत कराने कराते रहेंगे। और इस संधि की धारा चार का स्पष्टीकरण देते हुए अमेरिका ने स्पष्ट कर दिया कि आक्रमण का अर्थ होता है साम्यवादी आक्रमण से, ना कि किसी भी अन्य प्रकार के आक्रमण से। संधि अनिश्चित काल तक के लिए की गई, परंतु यदि कोई देश यहाँ से इस संधि से निकलना चाहे तो वो इसकी सूचना एक वर्ष पहले देना पड़ेगा, तभी संधि से निकल पाएगा। खास करके चाइना के विरोध में की गई थी, चाइना की बढ़ती हुई जो एक प्रकार से साम्यवादी नीति थी उसी को रोकने के लिए उसी के विरुद्ध बनाई गई थी, ठीक है। अगला है ये तो सीटो आपने समझ लिया। दूसरा है उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, जिसको आप नाटो बोलते हैं, ठीक है। तो नाटो क्या है भाई? उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी the North Atlantic Treaty Organization. तो एक दर्जन पश्चिमी राष्ट्रों ने क्या किया, अप्रैल उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में कई सारे उद्देश्यों को सामने रख करके एक संधि करी और उसी संधि को हम नाटो कहते हैं। कौन कौन से उद्देश्य थे? पहला उद्देश्य तो ये था नाटो का, सोवियत साम्यवाद को रोका जाए, यानी रूस के प्रति बनाई गई थी ये। और आज देख रहे हैं रूस से और जब यूक्रेन से युद्ध हो रहा तो नाटो एक प्रकार से सहायता दे रहा है उसकी। तो सोवियत साम्यवाद को रोकना, सोवियत आक्रमण से स्थिति मतलब उत्पन्न स्थिति का इस उपस्थिति में भी सामना करना, जबकि संयुक्त राष्ट्र संघ से पर्याप्त शक्ति तथा सहयोग प्राप्त होने की आशा ना हो। सामूहिक आत्मरक्षा के प्रादेशिक संगठनों का प्रबंध जैसी अमेरिकी नीति को कार्यान्वित करने के लिए। तो एक प्रकार से इधर चाइना को रोकने के लिए क्या बना था, दक्षिण पूर्वी एशियाई संधि संगठन यानी सीटो, और रूस को रोकने के लिए उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो, ठीक है। तो ये सब अमेरिका की ही चाल थी मुख्य रूप से। और खासकर कई सारे राष्ट्र थे इसमें, अमेरिका था, फ्रांस था, कनाडा इसमें शामिल था। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन में नाटो में कौन कौन से देश? America, France, Canada, Belgium, Holland, Italy, Denmark, Netherland, Luxembourg, Norway, पुर्तगाल, आइसलैंड, ये सब खास करके इस देश के मतलब इस संधि के संगठन थे। और आपको बता दूं कि इस संधि का सामान्य समय 20 वर्ष नहीं किया गया था। नाटो ने अभी खास करके आप देखिएगा उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में अपनी चालीसवीं वर्षगांठ भी मनाई थी और धीरे धीरे इस संधि का प्रभाव जो टर्की और यूनान पर भी पड़ने लगा था उसी समय, और ये दोनों राष्ट्र भी इसमें सम्मिलित हो जाते हैं। 1955 को जर्मन फेडरल गणतंत्र भी इसमें आकर के मिल जाता है और इस संधि के खास करके संधिकारी देशों ने अपनी संधि के प्रारूप पक्ष में अस्वीकार किया था कि उन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में पूर्ण विश्वास है और ये राष्ट्र उनका आदर करेंगे, संयुक्त राष्ट्र के जो चार्टर है, जो अधिनियम है उसका। और इसके अलावा अपनी स्वतंत्रता, लोकतंत्र और व्यक्ति स्वतंत्रता के लिए विधि पर आधारित समस्या की रक्षार्थ उत्तरी अटलांटिक क्षेत्र में शांति और सुरक्षा का वातावरण बनाए रखने के लिए इस प्रकार की संधि कर रहे हैं, ऐसा संयुक्त राष्ट्र संघ को बताया गया। और इससे तो यह स्पष्ट हो जाता था कि इस प्रकार का संगठन वास्तव में संयुक्त राष्ट्र संघ के हित में तो है, वरन या विश्व शांति के लिए भी महत्वपूर्ण सिद्ध होगा। परंतु इस संधि का वास्तविक मंतव्य तो उसकी धारा पाँच में स्पष्ट किया गया था और इसमें यह कहा गया था कि संधि करने वाले समस्त राष्ट्र इस बात से सहमत हैं कि उत्तरी अमेरिका अथवा यूरोप में से या इनमें से किसी एक या अधिक राष्ट्रों पर यदि कोई आक्रमण किया गया तो यह सब राष्ट्र जो होंगे, इन सब राष्ट्रों पर मान लिया जाएगा कि आक्रमण हुआ है। ठीक है, तो क्या माना जाएगा कि सभी राष्ट्रों पर आक्रमण किया गया है। और संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर की धारा इक्यावन के अनुसार स्वीकार किए गए व्यक्तिगत तथा सामूहिक रक्षा के अधिकार का प्रयोग करते हुए ये राष्ट्र अटलांटिक क्षेत्र में पुनः शांति स्थापना के लिए स्वयं अकेले ही अथवा दूसरे राष्ट्र के सहयोग से सेना संबंधी कार्रवाई के लिए कदम उठाएगा। और वही आज आप देख रहे हैं जो रसिया और यूक्रेन के संकट आपको दिख रहे हैं। ठीक है, ये नाटो का ही ये एक नमूना। अगला प्रश्न आप देखिएगा, चौथा नंबर प्रश्न है, शक्ति की कोई चार विशेषताएँ बताइए। बढ़िया प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से आपके। शक्ति की कोई चार विशेषताएँ आपसे पूछ रहा है, तो शक्ति की विशेषताओं की अगर बात की जाए तो शक्ति की कई विशेषताएँ हैं। पहली विशेषता शक्ति की ये है कि शक्ति का संबंध स्थिति से होता है, मतलब कि शक्ति का प्रयोग करने वाले वर्ग की स्थिति या व्यक्तित्व किस प्रकार का है। एक पद पर एक व्यक्ति पद की गरिमा और प्रतिष्ठा को बढ़ाता है, जबकि दूसरा व्यक्ति उसी पद पर काम करते हुए असफल हो जाता है और उससे पद की गरिमा भी कम हो जाती है। तो एक शक्ति का संबंध स्थिति से होता है। दूसरा, मान्यता की अनिवार्यता। ये क्या है भाई? तो शक्ति तभी वैध होती है जबकि उसके पीछे कोई मान्यता हो, कि ये शक्ति एक प्रकार से मान्यता हो, तो वही शक्ति वैध मानी जाती है, वही शक्ति ठीक मानी जाती है। यदि जनता उसे मान्यता ना दे, उनकी आज्ञा का पालन ना करे, और उनका अनुशासन का परिचय मतलब जनता ना दे, शासक उसे अनुशासन में ना रख सके जनता को, तो वह शक्ति नहीं मानी जाएगी। तो मान्यता प्राप्त होनी चाहिए जनता से शक्ति। तीसरी शक्ति होती है उद्देश्य परकता को लेकर के, ये विशेषता होती है शक्ति की, क्या उद्देश्य परकता, यानी शक्ति का प्रयोग जो है किसी न किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया जाता है। यदि शक्ति का उपयोग उद्देश्यहीनता के लिए किया जाएगा तो वह व्यर्थ और निष्प्रभावी होगा, और ख़ास करके इसीलिए उद्देश्य परकता जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट विशेषता है शक्ति की। चौथी विशेषता जो पूछी गई है वो ये है, शक्ति जो होती है ये दिखाई नहीं पड़ती, अर्थात ये अमूर्त होती है, इसका कोई रूप नहीं होता है। शक्ति का भौतिक स्वरूप नहीं होता है, मतलब उसे ना तो देखा जा सकता है ना ही छुआ जा सकता है, बल्कि उसका अनुमान किया जा सकता है। शक्ति का पावर को आप ना देख पाएंगे ना छू पाएंगे, पावर को बस अनुभव कर पाएंगे, और वह एक भावना होती है, जो पावर यानी शक्ति होती है अमूर्त होती है। ठीक है, ये हो गई शक्ति की विशेषताएं। अगला प्रश्न है आपको आर करके दिया गया है, राष्ट्रीय हित क्या है, राष्ट्रीय हित के अभिवृद्धि के साधन बताइए। बढ़िया प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से, बताइए राष्ट्रीय हित किसे कहते हैं और राष्ट्रीय हित के अभिवृद्धि के साधन बताइए। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की अगर हम बात करें तो उसमें भाग लेने वाले सभी देश जो होते हैं वो अपने कार्यों का संचालन जिस नीति के आधार पर करते हैं उसे हम राष्ट्रीय हित कहते हैं, क्योंकि हर एक देश अपने राष्ट्रीय हित के लिए ही जुड़ा रहता है। ठीक है, या राष्ट्रीय हित किसी भी देश की विदेश नीति की आधारशिला होती है। प्रत्येक देश का राष्ट्रीय हित उसकी आवश्यकताओं के अनुसार अलग-अलग होता है और यह भौगोलिक और ऐतिहासिक परिस्थितियों से निर्धारित होता है कि उनके राष्ट्रीय हित क्या होंगे। राष्ट्रीय हित की अवधारणा अस्प-, अस्पष्ट है और इसकी परिभाषा करना कठिन कार्य है। रेमा आरो के अनुसार उन्होंने बताया कि राष्ट्रीय हित की अवधारणा इतनी अस्पष्ट है कि यह अर्थहीन है कि इसे अधिक से अधिक एक दिखावे की धारणा कहा जा सकता है। इसके अलावा पैडल फोर्ड और लिंकन की परिभाषा आई सही, मतलब राष्ट्रीय हित की, कहा गया कि राष्ट्रीय हित जो है, राष्ट्रीय हित की अवधारणा समाज के मूलभूत मूल्यों से जुड़ी हुई है। और ये मूल्य कौन से होते हैं, जो, अ, समाज के मूलभूत जो, अ, मूल्य है खास करके वो कौन से हैं, जैसे राष्ट्र का कल्याण, उसके राजनीतिक विश्वासों का संरक्षण, राष्ट्रीय जीवन पद्धति, क्षेत्रीय अखंडता और सीमाओं की सुरक्षा, ये सब हैं आपके, अ, मूल्य जो कि मूलभूत सामाजिक मूल्य हैं। और इन्हीं से संबंधित है खास करके क्या, इन्हीं से संबंधित है आपका खास करके राष्ट्र के कल्याण से, राजनीतिक विश्वासों के संरक्षण से आपका राष्ट्रीय हित। ठीक है, समझ में आ रही चीज़। तो राष्ट्रीय हित की अवधारणा समाज के मूलभूत मूल्यों से जुड़ी हुई एक धारणा है। क्लियर।
जोसेफ फ्रैंकले महोदय की एक पुस्तक है नेशनल इंटरेस्ट, इंटे, मतलब इंटरेस्ट, नेशनल इंटरेस्ट पुस्तक की अगर बात की जाए तो इस पुस्तक में राष्ट्रीय हित की व्याख्या राष्ट्र की आकांक्षाओं, विदेश नीति के क्रियात्मक, व्याख्यात्मक तथा विवादों का निरूपण करने वाले तत्व के रूप में की गई है। इसका मतलब यह है राष्ट्रीय हित जो होता है उसकी अवधारणा विदेश नीति के साथ जुड़ी हुई है। कोई भी राष्ट्र अपनी विदेश नीति को उस सीमा तक संचालित करता है जहाँ तक उसका राष्ट्रीय हित होता है, राष्ट्रीय स्वार्थ होता है। ठीक है, हंस जे मार्गेनथाउ कहते हैं कि विदेश नीति का ध्येय राष्ट्रीय हित के संदर्भ में किया जाना चाहिए। तो कहीं ना कहीं पर राष्ट्रीय हित का मतलब होता है कि भाई अपना हित किया जाए, राष्ट्र का कल्याण हो हमारे, और इसीलिए विदेश नीति के द्वारा ही कहीं ना कहीं पे ये होता है, इससे जुड़ी हुई होनी चाहिए। राष्ट्रीय हित में अभिवृद्धि के साधन पूछे गए हैं तो कई सारे साधन हैं। पामर और पर्किंस महोदय ने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राष्ट्रीय हित की अभिवृद्धि के लगभग पाँच जो है साधन बताए हैं। पहला साधन है कूटनीति जो होती है वो राष्ट्रीय हित को एक प्रकार से अभिवृद्धि उसकी करती है। दूसरी बात, प्रचार और राजनीतिक युद्ध से क्या होता है, राष्ट्रीय हित में अभिवृद्धि होती है। आर्थिक साधनों से, ठीक है, इसके अलावा साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद से और युद्ध से। तो ये पाँच साधन होते हैं राष्ट्रीय हित की अभिवृद्धि के लिए। ओके, आगे बढ़ते हैं। पांचवा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के महत्व का संक्षेप में वर्णन कीजिए। बढ़िया प्रश्न है। अंतर्राष्ट्रीय किसके बारे में पूछा गया है? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के महत्व का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो अंतर्राष्ट्रीय महत्व की अगर बात की जाए तो अंतर्राष्ट्रीय जो महत्व है खास करके अगर इसकी बात करें हम तो अंतर्राष्ट्रीय महत्व जो मतलब अंतर्राष्ट्रीय जो राजनीति होती है उसकी मूल समस्या राज्यों के आपसी संबंधों के मूल कारणों का विश्लेषण करते हुए एक अस्थायी रचनात्मक विश्वव्यापी शक्ति की परिस्थितियों का निर्माण करना होता है और जिनमें सभी राष्ट्र सह अस्तित्व के आधार पर अपना विकास कर सकें। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का महत्व जो है कई प्रकार के पॉइंट्स को समझने के बाद में ही हम पता लगा पाएंगे। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के महत्व के बारे में पहला पॉइंट ये है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं का विश्लेषण करके इनका युक्तियुक्त समाधान खोजना होता है। जो अंतर्राष्ट्रीय समस्याएं होती हैं उनका पहले गहन अध्ययन किया जाता है, फिर उसके बाद में उन समस्या का समाधान निकालना, ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का महत्व है पहला। दूसरा महत्व है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के असली स्वरूप को समझने के लिए इसके आधारभूत तत्वों से परिचित होना आवश्यक है। आधुनिक विश्व के कल्याण मतलब निर्धारक जो तत्व हैं या निर्णायक जो तत्व हैं उनमें निशस्त्रीकरण, साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद, राष्ट्रवाद, अंतरराष्ट्रीय व्यापार, ये सब प्रमुख हैं। और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन से ही विश्व राजनीति के जो निर्णायक तत्व हैं उनका हमको ज्ञान होता है। अंतर्राष्ट्रीय से ही हमको निशस्त्रीकरण के बारे में जानकारी मिलती है, साम्राज्यवाद के बारे में जानकारी मिलती है, उपनिवेशवाद के बारे में, राष्ट्रवाद के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के बारे में जानकारी मिलती है।
तीसरा महत्व यह है कि विश्व शांति आज के युग की अप्रतिम आवश्यकता है। और प्रोफेसर चार्ल्स मार्टिन कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन की मुख्य समस्या दो विरोधी स्थितियों, विश्व शांति और युद्ध का अध्ययन करना होता है। ठीक, तो ये भी एक महत्व है इसका। चौथा महत्व यह है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के का कि जब तक राष्ट्रों में उग्र राष्ट्रीयता एवं संप्रभुता की भावना विद्यमान रहेगी, विश्व सरकार का एक ही सपना बना रहेगा, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति विश्व सरकार की अवधारणा का अध्ययन करने या कराने वाला विषय है। ठीक है, ये भी एक महत्व है। पांचवा महत्व इस बात से स्पष्ट होता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से विभिन्न राष्ट्र जो होते हैं वो अपने अपने हितों की रक्षा करने का लगातार प्रयत्न करते हैं, क्योंकि यह प्रक्रिया प्रकट रूप से राज्यों की विदेश नीति के माध्यम से ही काम करती है, जो अंतर्राष्ट्रीय जो राजनीति होती है वो, ठीक है, ताकि अपने हित के लिए ही। तो इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन में विदेश नीति के अध्ययन की मांग काफ़ी हद तक पूरी हो जाती है। छठा महत्व इस कारण से है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति विषय शक्ति की गूढ़ता को हृदयंगम करता है और शक्ति के परिप्रेक्ष्य में ही अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं के मर्म को समझने का प्रयत्न करता है। और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन हमारे लिए उपयोगी है क्योंकि यह हमको यह बताता है कि निश्चित परिस्थितियों में व्यक्ति और राष्ट्र किस प्रकार आचरण करते हैं और इस आधार पर हम यह जान सकते हैं कि वांछित अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की स्थापना के लिए किन परिस्थितियों को प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए और किन को नहीं दिया जाना चाहिए। तो ये सब एक प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के कारण ही संभव, इसलिए इसका महत्व आज भी प्रासंगिक है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय पर एक टिप्पणी लिखिए। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के बारे में आपसे प्रश्न पूछा गया, एक टिप्पणी लिखने के लिए बोला गया। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की अगर बात की जाए तो उसी के अकॉर्डिंग आप देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय भी होता है। संयुक्त राष्ट्र विभिन्न निकायों में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है संयुक्त राष्ट्र का ही एक निकाय है, एक अंग है, ठीक है, एक अवयव है। और संयुक्त राष्ट्र संघ का अभिन्न अंग है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। संयुक्त राष्ट्र संघ के सभी सदस्य जो हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के भी सदस्य होते हैं। और साथ ही साथ यह भी व्यवस्था है कि अन्य राज्य भी इसके सदस्य हो सकते हैं। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का? हेग में है, जो कि नीदरलैंड में स्थित है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय विश्व की प्रमुख केंद्रीय प्रणाली पर केंद्रित होती है। अंतर्राज्यीय विवादों को सुलझाने के अतिरिक्त यह एक परामर्शदात्री कार्य भी करता है। और इतना सब होने के बावजूद भी आप देखिएगा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है विश्व का सर्वोच्च न्यायालय नहीं माना जा सकता। जब तक किसी विषय में अन्यथा अपेक्षित ना हो तब तक इसके निर्णय भी अनिवार्य रूप से बाध्यकारी नहीं होते हैं। और इसके साथ ही साथ कोई देश अपना विवाद इसके समक्ष रखने के लिए बाध्य भी नहीं होता है, चाहे तो रखे चाहे तो नहीं रखे। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अनुच्छेद 36 के तहत या उसके संबंध में मात्र 40 राज्यों ने इस पर हस्ताक्षर किए थे।
उसमें भी अनेकों अनेक विषय जो है आरक्षित कर दिए गए थे। जैसे कि अलबसिया जल विवाद हो गया, उसके संबंध में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने जो निर्णय दिया वह ब्रिटेन की दखल अंदाजी के प्रति प्रश्न चिन्ह तो खड़ा ही करता है, साथ ही साथ यथार्थ के धरातल पर परिणामों की विभिन्नता को भी उपस्थित करता है। और कहीं ना कहीं पे आप देखिएगा इसी प्रकार से जो है विनिश्चित व्यय मामलों के संबंध में भी न्यायालय ने सर्वोच्च न्यायालय की जो प्रारंभिक आवश्यकता थी उसको तो स्वीकार किया, लेकिन जहाँ तक अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का प्रश्न है तो सर्वोच्च न्यायालय को इसका संपूर्ण दायित्व तो नहीं सौंपा जा सकता, चूँकि कहीं ना कहीं पे ये निष्पक्षता के साथ जो सारी चीज़ों को नहीं कर पाता या नहीं करता, राज्यों का दबाव पड़ता है, जो जो प्रभुत्व वाले देश हैं जिनके पास एक प्रकार जो कहीं ना कहीं पे मतलब कुछ देश ऐसे हैं जो कि जैसे अमेरिका हो गया, फ्रांस हो गया, ब्रिटेन हो गया, जापान है या चाइना है या अन्य देश हैं, ये सब रूस है, ये सब दबाव डाल देते हैं। हालाँकि अमेरिका ज़्यादा डालता है और इंग्लैंड और फ्रांस वगैरह, ठीक है। तो ये सब एक प्रकार से ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है। तो कुल मिलाकर के अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय होते हुए भी विश्व स्तर के इसको हम अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय पूर्ण रूप से नहीं कह सकते हैं। आप चाहो तो इस दो देशों के बीच विवाद है तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में मन कहे तो ले जाओ, मन कहे नहीं ले जाओ। आगे देखिए, केवल दो प्रश्न आपको करने होते खंडशः से 500 शब्दों में इन प्रश्नों के उत्तर को आपको लिखना होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। कितने शब्दों में भैया? 500 शब्दों में इन प्रश्नों का उत्तर आपको लिखना है। पाँच क्वेश्चंस आपको दिए जाते हैं, उन पाँच प्रश्नों में से केवल और केवल दो प्रश्नों के उत्तर आपको करने हैं, ठीक है। एक प्रश्न अगर 500 शब्दों में आप अच्छे तरीके से लिखेंगे तो आपको उसके लिए 15 अंक प्रदान किए जाएंगे। इस प्रकार से दो प्रश्न आपको करने हैं तो 30 नंबर आपको यहाँ से मिलेंगे। पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, सार्क के संग मतलब सार्क के गठन, जो सार्क एक देशों का मतलब संगठन है सार्क जो है, S A R C SAARC, तो सार्क की बात की जाए तो इसके गठन और उसकी भूमिका पर प्रकाश डालिए। ये बढ़िया प्रश्न है, सार्क से रिलेटेड जो पूछा गया है, परीक्षा में ये प्रश्न आ सकता है, तो आप इसको एकदम से ध्यान रखिए लीजिएगा, ठीक है। सार्क जो है खास करके आप देखिएगा, ये खास करके आप देखेंगे सार्क के बारे में तो जैसे आसियान है वैसे सार्क है। ये खास करके अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और राजनीति में जब से क्षेत्रीय सुरक्षा का महत्व बढ़ा है तभी से क्षेत्रीय संगठनों का उद्भव हुआ है। और खास करके इस संबंध में दक्षिण एशियाई ने भी अपने सहयोग और सुरक्षा के क्षेत्रों में जागरूकता दिखाई है और इसके परिणाम स्वरूप ही सार्क और एशिया आसियान जैसे संगठन बने और उभरे, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। तो इसको आप पढ़ लीजिएगा सार्क के बारे में विस्तार से। वहीं अगला प्रश्न आपको दिया गया है, शक्ति संतुलन से आप क्या समझते हैं, शक्ति संतुलन को किस प्रकार स्थापित किया जा सकता है, ये बढ़िया प्रश्न है, इस प्रश्न को याद कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में प्रश्न आ सकता है। वहीं अगला प्रश्न आप देखिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन के यथार्थवादी उपागम का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, ये भी बढ़िया प्रश्न है।
वहीं अगला प्रश्न आप देखिएगा, चौथा नंबर प्रश्न है, सामूहिक सुरक्षा पद्धति को लागू करने में संयुक्त राष्ट्र संघ कहाँ तक सफल रहा है, बताने का प्रयास करें। वहीं अगला प्रश्न आप देखिएगा, पांचवा नंबर प्रश्न है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन में भारत की भूमिका का वर्णन कीजिए। ये भी बढ़िया प्रश्न है। तो इस प्रकार से ये कई सारे प्रश्न थे, पांच प्रश्न जिनमें से केवल दो प्रश्न ही आपको छांट करके करने हैं। आप आसानी से इन प्रश्नों को कर पाएंगे, ठीक है। इनमें से केवल दो प्रश्न करने हैं आपको, चाहे जो भी दो प्रश्न करें, केवल तीन प्रश्नों को आपको छोड़ देना है, केवल दो ही प्रश्न करने हैं जो आपको अच्छे तरीके से आ रहे हैं उनको कर दीजिएगा। ये सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं, तो आप इनको ध्यान रख लीजिएगा। बाकी लगभग हमने दस लघु उत्तरीय प्रश्नों पर चर्चा करी और दस अति लघु उत्तरीय प्रश्नों पर चर्चा करी। पांच दीर्घ उत्तरीय प्रश्न थे, उन पर हमने चर्चा नहीं करी। अगर चर्चा करूंगा तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा और शायद आपके समझ में भी उतना ना आए। तो इस प्रकार से आप लोग इन प्रश्नों को एक बार फिर से वीडियो को देख लीजिएगा। इसके अलावा एक दो हज़ार तेईस का model paper ऑलरेडी अवेलेबल है, उसको आप देख लीजिएगा। दो हज़ार बाईस का model paper अवेलेबल है, उसको देख लीजिएगा। दो हज़ार तेईस का mahasangram वीडियो है, उसको देख लीजिएगा। तो ये तीन वीडियो अगर आप देख लीजिएगा, और इससे पहले आपको हाँ ये तीन वीडियो और ये आज वाला वीडियो, चार वीडियो आपका काम हो जाना है। वैसे आप कोई भी वीडियो देख लीजिएगा, दो तीन वीडियो देख लीजिएगा, आपका काम हो जाना है, ये बात ध्यान रखिएगा। एक भी प्रश्न आपका छूट करके नहीं जाएगा अगर आप इन वीडियोस को देख लीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। एक बार सभी लोग वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। आप लोगों ने बी ए तृतीय वर्ष rajnitivigyan में Paper-3 में अन-, संकलित antarrastriye rajniti के बारे में बहुत सारे प्रश्न और उत्तर को समझा, जाना, परखा, और इसी प्रकार से हम आगे चर्चा करते रहेंगे। Paper-2 का model paper ऑलरेडी मैं दे चुका हूँ, पेपर 1 का भी दे चुका हूँ। आप लोग सारे पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 यानी पेपर 1, 2, 3 तीनों का प्लेलिस्ट में हमने सारी वीडियो संकलित कर दी है, तो आप लोग आसानी से देख पाएंगे। पेपर 1 में आपको क्या पढ़ना होता है, public, Principles of public administration यानी lokprashasan ke siddhant। Paper-2 में Indian political thought यानी भारतीय राजनीतिक विचार, और Paper-3 में international politics यानी antarrastriye rajniti। तो ये तीनों पेपर का model paper ऑलरेडी मैं दे चुका हूँ, आप लोगों ने नहीं देखा देख लीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। तो ये प्रश्न आप पढ़ लीजिएगा antarrastriye rajniti के बारे में, तो विधिवत तरीके से आप जानकारी कर लीजिएगा, क्योंकि antarrastriye rajniti से आपका लगभग और लगभग 2 से 3 प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाला है। शक्ति संतुलन से तो प्रश्न आएगा एक, एक दो प्रश्न, शीत युद्ध से तो प्रश्न आने वाला, गुटनिरपेक्षता, आसियान, इन सभी को हमने इतना छांट करके रखा ताकि ये सारे प्रश्न लगातार पूछे ही जा रहे थे, इसीलिए हमने इन प्रश्नों को रखा है। तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे, ठीक है। तो इन प्रश्नों को आप फिर से एक बार देख लीजिएगा वीडियो को दोबारा। धन्यवाद, मिलते हैं next video. Good night, I love you.